हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel. आज आपके बीच में एक न्यू वैकेंसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। ये वैकेंसी आपका गुमला जिला से आया हुआ है। आप सबों के लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है शिक्षक बनने के लिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि इसी तरह का यूजफुल नोटिफिकेशन Jharkhand के प्रत्येक जिला से लगातार मिलता रहेगा। अब हम लोग वैकेंसी का सारा डिटेल देखते हैं। ये वैकेंसी जो है आपका कल्याण विभाग द्वारा संचालित आवासीय विद्यालयों में शिक्षण कार्य हेतु तत्कालीन व्यवस्था के तहत सर्विस पोस्टों के आधार पर कार्य किए जाने हेतु शिक्षकों के नियुक्ति संबंधी आपका विज्ञापन निकाला गया है। ये देख सकते हैं जिला कल्याण पदाधिकारी गुमला के द्वारा है। और नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं हम लोग, ये जो है आपका ये उपायुक्त के द्वारा आपका लेटर निकाला गया है। अब हम लोग वैकेंसी का सारा डिटेल देखते हैं। ये जो वैकेंसी है आपका, ये आवासीय विद्यालयों में रिक्तियों के विरुद्ध शिक्षण कार्य हेतु सर्विस पुस्तक के के आधार पर अंशकालीन सेवा के एकरनामा के आधारित आपका स्नातक या फिर Matric प्रशिक्षित शिक्षकों का चयन किया जाना है। ध्यान दीजिएगा, अच्छे तरह से क्लियर कर रहा हूँ मैं। इस नियमित शिक्षण कार्य हेतु अंशकालीन सेवा के लिए शिक्षकों का चयन हेतु योग्यताधारी जो भी बेरोजगार युवक युवतियाँ हैं, विविध प्रपत्र में आप जो है उन्नीस सॉरी नौ ग्यारह दो हज़ार बाईस को अपराह्न पाँच बजे तक पूर्ण बायोडाटा एवं पासपोर्ट साइज के सेल्फ अटेस्टेड फोटो के साथ समेकित जनजाति विकास अभिकरण I T D A कार्यालय गुमला के पते में आप केवल रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से आप आवेदन भेज सकते हैं। ये चीज़ क्लियर हो गया। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट कि आपका जो कोटिवार पद एवं योग्यता के बारे में डिटेल देखते हैं। ये आपका जो है विज्ञान के लिए आपका स्नातक प्राथमिक शिक्षक के लिए देख सकते हैं, अर्थशास्त्र के लिए है, संस्कृत के लिए है, हिंदी के लिए है, अंग्रेजी के लिए है, गणित के लिए है, इतिहास के लिए है और शारीरिक शिक्षा के लिए है। कुल जो पदों की संख्या आप देख सकते हैं सोलह है। स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक हैं। स्नातक प्रशिक्षित का पद आप यहाँ पर कैटेगरी वाइज देख सकते हैं कि आपका अनुसूचित जनजाति के लिए सात पद है और जनरल के लिए नौ पद है। न्यूनतम योग्यता की बात किया जाए तो यहाँ देख सकते हैं आप स्नातक शिक्षक हेतु संबंधित विषय में स्नातक एवं एन सी टी ई द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से आपको बी एड होना आपको आवश्यक है। और सेकंड में देख सकते हैं Matric प्रशिक्षित शिक्षक के लिए Matric या इंटर के साथ मान्यता प्राप्त संस्था से आपको दो साल का शिक्षक प्रशिक्षण आपका आवश्यक है। और नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर किया गया है तीन नंबर में कि टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो भी होंगे उनको प्राथमिकता दिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ जो आपका Matric प्रशिक्षित के लिए आप देख सकते हैं, Matric प्रशिक्षित के लिए आपका टोटल पदों की संख्या जो है उन्नीस पद है। अब Matric प्रशिक्षित के लिए आपका जो कोटिवार अगर देखा जाए तो अनुसूचित जनजाति के लिए नौ पद है, अनारक्षित के लिए आपका जनरल के लिए दस पद है।
और क्वालिफिकेशन सेम यहाँ पर क्लियर किया गया है। और जो आपको वेतन के रूप में जो पैसा मिलेगा उसके बारे में डिटेल है कि दो सौ रुपया प्रति घंटी आपको अधिकतम चार घंटे आपको प्रतिदिन के हिसाब से, मतलब मैक्सिमम आपको चार घंटे एक दिन में आपको मिलेगा एक सप्ताह में। अधिकतम पाँच कार्य दिवस होंगे तक कार्य लिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर किया गया है कि सभी पदों के चयन में आपका Jharkhand राज्य का जो भी आरक्षण होगा उसका पालन किया जाएगा और शिक्षकों के कार्य एकानामा के आधार पर लिया जाएगा। और सबसे पहले उसी प्रखंड के जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग और महिला शिक्षकों का जो स्थानीय भाषा के जानकार होंगे उनको प्राथमिकता दिया जाएगा। अब प्रखंड स्तर पर अगर यदि अभ्यर्थी कैंडिडेट अनुपलब्ध होते हैं तब जाकर जिला स्तर पर आपका अभ्यर्थी का चयन किया जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर किया गया है कि जिला स्तर या प्रखंड स्तर पर संबंधित विषय में स्नातक या स्नातक बीएड प्रशिक्षित शिक्षक प्रशिक्षण डिग्री धारक को मेधाक्रम के आधार पर निर्धारित शर्तों पर पूरी तरह से अस्थायी समिति के द्वारा एक नामा के आधार पर आपका चयन किया जाएगा। और जिन आवेदकों द्वारा स्नातक या स्नातक बीएड या शिक्षक प्रशिक्षण प्राप्त नहीं किया है वो कृपया ये आवेदन नहीं, वो आवेदन नहीं भरे, चूँकि उनका आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा, इसीलिए शिक्षक प्रशिक्षण आपको आवश्यक है। नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर किया गया है कि सभी चयनित अभ्यर्थी के लिए आपका जो भी जो चयनित अभ्यर्थी रहेंगे उनका किसी भी तरह का भत्ता अनुमान्य नहीं होगा, वे साथ ही साथ अवकाश के हकदार भी नहीं होंगे। और ये पद जो है आपका ट्रांसफ़र माने ट्रांसफ़र भी नहीं होगा। और चयनित या इसको ये लोग को आवास का भी सुविधा नहीं दिया जाएगा। और दैनिक उपस्थिति के आधार पर आपका यहाँ पर जो भुगतान किया जाएगा वो किया जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर किया गया है कि शिक्षकों के अधिकतम छः माह के लिए छः माह के लिए प्रत्येक कार्य दिवस के आधार पर आपको प्रति घंटे के आधार पर रखा जाएगा। और सेवा संतोषप्रद हो जाने के बाद आवश्यकता अनुसार उनका सेवा अगले छः महीना के लिए विस्तारित किया जाएगा। किसी भी परिस्थिति में एक वर्ष से अधिक नहीं होगा। और चूँकि ये अस्थायी नियुक्ति के दावेदार भी नहीं कर सकते हैं और यहाँ पर यदि नियमित शिक्षक बहाल होते हैं तो इनका सेवा ऑटोमेटिक यहाँ पर बोला जा रहा है कि सेवा समाप्त हो जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर किया गया है कि सारे जो आप जो डॉक्यूमेंट होगा और आवेदन के साथ पूरा भरा होना चाहिए, न तो फिर आपका आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। दो सौ रुपया आपको दिया जाएगा, यहाँ भी क्लियर हो गया है।
और नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर किया गया है कि जाति आवासीय तकनीकी योग्यता और जो आपका एक्सपीरियंस होगा के साथ आपको सेल्फ अटेस्टेड, सारे पेपर में आप सेल्फ अटेस्टेड करके संकलन करना होगा आवेदन के साथ। अब उम्र सीमा के बारे में बात किया जाए तो जनरल के लिए अधिकतम उम्र सीमा 35 साल और दिव्यांग के लिए 40 साल, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 37 साल और दिव्यांग के लिए 42, अनारक्षित महिला लोग के लिए पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 38 साल और दिव्यांगजनों के लिए 43 साल, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला के लिए अधिकतम 40 साल और 45 साल आपका पीएच कैंडिडेट के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर किया गया है, देख सकते हैं कि उक्त विज्ञापन एवं आवेदन आपका जो है इसका साइट पर भी जनजाति विकास अभिकरण I T D A कार्यालय गुमला के सूचना पट पर भी आपको यहाँ पर अपलोड किया गया है। आप सारा इसका और भी जानकारी आप ले सकते हैं, Gumla dot N I C dot in पर भी आप देख सकते हैं। आवेदन पत्र प्रेषित करने का जो पता है ये ध्यान दीजिए, समेकित जनजाति विकास अभिकरण कार्यालय गुमला, पोस्ट प्लस थाना प्लस जिला आपका गुमला रहेगा, पिन कोड आपका तिरासी बावन जीरो सेवन रहेगा। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये आवेदन का जो प्रारूप है इसको आप लोग अच्छे तरह से समझ लें। आवेदक और यहाँ पर नाम लिख देना है, पिता का नाम जो होंगे, लिंग, आवेदक का स्थानीय भाषा, यदि आप मैरिड हैं तो उसके बारे में डिटेल देना है, कौन सा कैटेगरी है, आप कौन सा Matric इंटर प्रशिक्षित हैं उसके बारे में सारा डिटेल देना है। पासपोर्ट साइज का यहाँ पर फोटो आपको कर देना है, रंगीन फोटो। हालांकि यहाँ अटेस्टेड नहीं बोला है, यहाँ क्लियर किया गया है, अटेस्टेड के बारे में यहाँ क्लियर नहीं किया गया है। और यहाँ पर वर्तमान पता, स्थायी पता, मोबाइल नंबर आपको दो देना होगा, जन्म तिथि देना पड़ेगा, शैक्षणिक योग्यता के बारे में सारा डिटेल होगा, शैक्षणिक शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण है तो उसके सारा डिटेल देना होगा, और शिक्षक कार्य अनुभव अगर एक्सपीरियंस है तो उसका देना पड़ेगा, कहाँ से है क्या है, कुल अवधि पद, अन्य योग्यता अगर कोई है तो उसको भी दे सकता है, नियोजनालय के बारे में सारा डिटेल देना पड़ेगा। आशा करते हैं कि आपको संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो गई होगी, एप्लीकेशन का सारा प्रोसेस आपको प्राप्त हो गई होगी। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह का लेटेस्ट जानकारी आपको प्राप्त होता रहे। धन्यवाद, thank you.